नमस्कार, मैं गुंजन शर्मा और आप देख रहे हैं uvindianews. Delhi में शराब नीति घोटाले को लेकर आज प्रवर्तन निदेशालय ई डी ने राजधानी समेत हैदराबाद और पंजाब में पैंतीस ठिकानों पर छापेमारी की है। इससे पहले सितंबर में दो लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। इस मामले में पहले भी कई बार देश भर में सी बी आई और ई डी छापेमारी कर चुकी है। इसके बाद विजय नायर और समीर महेंद्रू को ई डी ने गिरफ्तार किया था। इसी मामले में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के घर और बैंक लॉकर्स की तलाशी भी ली जा चुकी है। karnataka के बीदर में ऐतिहासिक मस्जिद और मदरसे के अंदर भीड़ के जबरन घुसने और नारेबाजी करने के मामले में पुलिस ने नौ लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। साथ ही इनमें से चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अन्य की तलाश में छापेमारी चल रही है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर ए एम I am के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने राज्य की बी जे पी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने आरोप लगाया है कि बी जे पी मुस्लिमों को नीचा दिखाने के लिए ऐसी गतिविधियों को बढ़ावा दे रही है। दिल्ली एन सी आर सहित देश के अलग अलग राज्यों में शुक्रवार सुबह से ही रुक रुक कर बारिश हो रही है। बारिश की वजह से कई जगह की सड़कों पर जल भराव हो गया है, तो वहीं तापमान में भी खासी गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक शुक्रवार को दिल्ली का न्यूनतम तापमान इक्कीस डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस रहने के आसार हैं। राजधानी में आज आसमान में बादल छाए रहेंगे। दस अक्टूबर तक I am D ने दिल्ली सहित आसपास के इलाकों में छिटपुट बारिश की संभावना जताई है। भारतीय क्रिकेट टीम को गुरुवार को लखनऊ में खेले गए तीन मैचों की वनडे सीरीज के पहले मैच में हार का सामना करना पड़ा। साउथ अफ्रीका ने उसे नौ रनों से हराया है। भारत के लिए संजू सैमसन ने नाबाद छियासी रनों की पारी खेली, टीम को जीत दिलाने की कोशिश भी की, लेकिन वह कामयाब नहीं हो सके। संजू कोशिश तो पूरी कर रहे थे, लेकिन इसी बीच वह एक गलती भी कर बैठे, जो संभवतः भारत की हार के कारणों में से एक है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बॉर्डर पर सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटर एजेंसी बनाने के निर्देश दिए हैं। यह एजेंसी भारत पाकिस्तान सीमा पर हो रही ड्रोन से तस्करी को रोकने के लक्ष्य पर काम करेगी। दो दिन पहले हुई सुरक्षा समीक्षा बैठक में एजेंसियों ने शाह को बताया कि एक सौ बयासी किलोमीटर तक फैली भारत पाकिस्तान सीमा पर पिछले कुछ महीनों से ड्रोन से तस्करी के कई मामले सामने आए हैं, जिसमें यह साफ है कि अब आतंकवादी हथियार, पैसे और अन्य सामान के लाने ले जाने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल कर रहे हैं।
दिल्ली एयरपोर्ट पर कस्टम अधिकारियों ने एक भारतीय यात्री से कुछ घड़ियां बरामद की हैं। बताया जा रहा है कि ये घड़ियां तस्करी के लिए लाई गई थी और सबसे खास है इन घड़ियों की हैरान कर देने वाली कीमत। दरअसल कस्टम विभाग ने इस शख्स के पास से करीब अट्ठाईस करोड़ सत्रह लाख का माल बरामद किया है, जिसमें एक घड़ी ऐसी है जिसकी अकेले की कीमत सत्ताईस करोड़ रुपए है। अब सत्ताईस करोड़ रुपए के कीमत वाली घड़ी की फोटो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है। साथ ही लोगों के सवाल ये है कि आखिर इसमें ऐसा है क्या कि इसकी कीमत सत्ताईस करोड़ रुपए हो गई।